हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। देश की सबसे बड़ी नेता बन चुकी हैं बीएसपी सुप्रीमो मायावती। योगी, मोदी, केजरीवाल, हर कोई उनके आगे फेल हो चुका है। जी हां दोस्तों, ये मैं नहीं, ये देश की जनता बोल रही है। और देश की जनता इतना ही नहीं बोल रही है, देश की जनता अब ये चाह रही है, ये कह रही है कि 2024 में बीएसपी सुप्रीमो प्रधानमंत्री बनेंगे। दोस्तों, आज का ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। इस वीडियो को मैं चाहता हूं कि हर कोई देखे और पूरा वीडियो देखे, जिससे चीजें समझ में आए, सच्चाई वो समझ पाए कि देश की असली हकीकत आखिर है क्या, लोग बीएसपी सुप्रीमो के बारे में क्या सोचते हैं और वो लोग जो बीएसपी सुप्रीमो को कम आंकते हैं उनके लिए भी ये वीडियो आईने की तरह होगा। दोस्तों, 2024 का चुनाव आने वाला है और खबर यह है कि बीएसपी सुप्रीमो इंडिया गठबंधन में शामिल होंगी। तमाम नेता अब ये खुलकर बोलने लगे हैं। हालांकि अखिलेश यादव ने अभी नहीं बोला है, लेकिन कांग्रेस के नेता, आरएलडी के नेता, तमाम नेता अब ये बोलने लगे हैं कि बीएसपी सुप्रीमो इंडिया गठबंधन में आएंगी। लेकिन अभी तक बीएसपी सुप्रीमो की तरफ से पत्ते साफ नहीं किए गए हैं। कहा जा रहा है कि अगर बीएसपी सुप्रीमो ने इंडिया गठबंधन ज्वाइन किया और अगर उन्हें पीएम का चेहरा बना दिया गया तो मोदी का पत्ता साफ हो जाएगा। लेकिन जो सर्वे मैंने किया है, जो ग्राउंड पर जाकर मैंने लोगों से बात की है, जो सर्वे सामने आया है, वो सर्वे दोस्तों आपको हैरान कर देगा। लोग आखिर बीएसपी सुप्रीमो के बारे में क्या सोचते हैं, क्या बोलते हैं, सबसे पहले आप उनकी ये प्रतिक्रिया सुनिए।
देखो, बहन जी से बड़ा कोई भी लीडर नहीं है। चंद्रशेखर भी नहीं हो सकते हैं, हैं मोदी भी नहीं हो सकता है, योगी भी नहीं हो सकता, केजरीवाल भी नहीं हो सकता। बहन जी के जो है ना, उनसे बड़ा लीडर कोई नहीं है। इस।
तो सुना आपने, बीएसपी सुप्रीमो के बारे में जो युवा हैं, खासतौर से बहुजन समाज है, वो बहुत ज्यादा जागरूक हो चुका है। बीएसपी सुप्रीमो की उपलब्धियों से वो वाकिफ हो चुका है। वो ये समझ चुका है कि बीएसपी सुप्रीमो देश की बड़ी लीडर हैं, लेकिन उन्हें अभी तक वो ओहदा, वो पद नहीं मिला है जिसके लिए वो काबिल हैं, जिसके लिए वो कहीं ना कहीं उपयुक्त हैं। आगे एक व्यक्ति ने क्या कहा, वो अगर आप सुनेंगे तो आप चौंक जाएंगे। दोस्तों, आपको पता हमारे देश के सबसे महान शासक थे अशोक सम्राट। कहा जा रहा है कि अशोक सम्राट के बाद अगर कोई इस देश में दूसरा लीडर पैदा हुआ, दूसरा शासक हुआ, तो वो बीएसपी सुप्रीमो मायावती जी हैं। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये देश की जनता बोल रही है।
एक युवा ने खुलकर किस तरीके से बीएसपी सुप्रीमो के बारे में बातचीत की है, जरा इसको सुनिए।
जब बहन जी उन्नीस सौ छियानवे में प्रधानमंत्री वो मुख्यमंत्री बनी इस सूबे की, इस देश के सबसे बड़े आबादी के हिसाब से उत्तर प्रदेश की, तो बहन जी ने सबसे पहले बीजेपी की मजबूरी बन गई बहन जी को बनाना। और बहन जी को इस कारण बनाया उन्होंने, ये तो नई नवेली लड़की है, ये तो न्यू ऐसे एक्सपीरियंस भी नहीं है, you have not experience, तो ये डिसमिस कर देगी सरकार। मगर बहन जी ने उसका परिणाम इस देश में अगर आज़ादी के बाद सम्राट अशोक के बाद किसी ने काम करा है ज़मीन पर तो माननीय बहन जी है।
बड़ा सवाल, इन युवाओं को कौन कर रहा है जागरूक? कैसे बहुजन समाज इतना जागरूक हुआ, यह भी तो बड़ा सवाल है। हालांकि हम लोग भी जागरूक करने की कोशिश कर रहे हैं कि लोग अपने नेता को पहचानें, अपने नेता के बारे में समझें कि उन्होंने क्या किया, वो समाज में कितने प्रतिष्ठित हैं, उनकी उपलब्धियां क्या-क्या हैं। जब मैंने पूछा कि 2024 में प्राइम मिनिस्टर, प्रधानमंत्री कौन होना चाहिए, तो लोगों ने एक सुर में बहन जी का नाम लिया। जरा देखिए कि कैसे तमाम लोगों ने बीएसपी सुप्रीमो का समर्थन किया और जो युवा है खास तौर से वो बहन जी के लिए बेताब है, बहन जी को प्रधानमंत्री बनाने के लिए बेताब दिख रहा है। जरा सुनिए।
प्रधानमंत्री बहन जी बननी चाहिए और बहन जी बननी चाहिए।
क्यों?
क्यों? बहन जी ने हमारे लिए इतना बलिदान दिया कि कोई भी नहीं दे सकता, ना चंद्रशेखर और ना बीजेपी ना सपा, कोई भी नहीं।
चौबीस में बहुजन समाज बहन जी को देखना चाहता है, ना कि किसी मनुवादी विचारधारा से पीड़ित व्यक्ति को देखना चाहता है। मेरा मानना है कि बहुजन समाज जहाँ पर इकट्ठा है, सिर्फ बहन जी की तरफ इकट्ठा है।
चौबीस में प्रधानमंत्री कौन?
बहन जी।
क्यों?
बहन जी ने बहुत अच्छे काम करे हैं इसलिए।
इस 2024 में प्रधानमंत्री अगर बनेंगी तो बहन कुमारी मायावती को बनना चाहिए। क्यों? एक दलित समाज से वो आती हैं, उन्होंने जो चार सा, चार बार जो उन्होंने राज्य जो पूरा उत्तर प्रदेश चलाया है, ऐसी इस देश को चलाएंगी वो। और हमने देखा है उन्होंने काम की काम ही करके दिखाए हैं। इन भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने एक हमारे देश के युवा साथी, उनका जो पढ़ाई शिक्षा थी उसे ख़त्म करने का जो भारतीय जनता पार्टी के लोग कर रहे हैं।
देखिए, बहन जी का जैसा शासक काल आज तक की मैंने देखा है, चाहे कांग्रेस का हुआ चाहे बीजेपी का हो, किसी में नहीं हुआ। लेकिन बहन जी का शासक काल था, चार चार बार मुख्यमंत्री बनी, उनके रहते हुए कभी किसी की महिलाओं को परेशानी नहीं हुई, ना ही किसी दलित के ऊपर में बात हुई, ना किसी अन्य उनके ऊपर। जब वो पहली बार मुख्यमंत्री बनी थी, आप किसी से पूछ लेना, अदर कास्ट के लोगों से पूछ लेना कि बहन जी का शासककाल कैसा था। उन्होंने सबने बोला था कि बहन जी का शासककाल सबसे बेस्ट है। और बहन जी है ना, वो ऐसी नेता हैं, हम उनको उनके ऊपर गर्व करते हैं। कभी किसी बहन को यानी किसी महिला को जो है है ना अधिकार नहीं थे। और उस टाइम पे मैं बता रहा हूँ, जिस टाइम पे बहन बहन कुमारी मायावती ने संघर्ष करा है, उस टाइम पे तो हमारी महिलाओं को निकलने भी नहीं दिया जाता था। उस टाइम पे महिला मायावती जी ने संघर्ष करा, बहन जी ने संघर्ष करा और चार बार मुख्यमंत्री।
वर्तमान में जीना चाहिए, गौतम बुद्ध ने कहा है।
आप क्या सोचते हो?
हम ये सोचते हैं कि इस बहुजन समाज का अगर एक एकीकरण हो गया तो 24 में पीएम हमारी बहन जी दावेदार बनना आएंगे।
दोस्तों, आपने तमाम लोगों के बयानात सुने, तमाम लोगों ने किस तरीके से बीएसपी सुप्रीमो को बड़ी नेता माना और किस तरीके से कहा कि वो प्रधानमंत्री पद के लिए उपयुक्त हैं। अब इंडिया गठबंधन को देर नहीं करना चाहिए। लेकिन एक चीज पर जाकर बात फंस गई और वो चीज है ईवीएम। दोस्तों, ईवीएम के मुद्दे पर एक युवक ने ऐसी बात बोल दी जिसको लेकर आप कल्पना भी नहीं कर सकते। ईवीएम को लेकर ये युवा बहुत ज्यादा जागरूक नजर आया। उसने ईवीएम को लेकर, बीएसपी सुप्रीमो के लेकर जो बातें कही हैं, मुझे लगता है कि ये बयान भी आपको सुन लेना चाहिए। ये बयान बहुत ज्यादा आज के समय में मायने रखता है। देखिए इस युवा ने ईवीएम और बीएसपी सुप्रीमो के लिए क्या कहा, जरा सुनिए।
ईवीएम है, ईवीएम कटा दो आप, वॉलेट पेपर से करा लो, किसी का बाप हरा के दिखा दो बहन जी को, मैं वादा करता हूँ।
अच्छा, ईवीएम से आएंगी बहन जी?
है, ईवीएम को हटा दो, वॉलेट पेपर से इलेक्शन करवा दो ना, किसी का बाप हरा के दिखा जाए बहन जी को, मैं गारंटी के साथ कह रहा हूँ। अब क्योंकि बहन जी का वोट कट रहा है, क्यों? ईवीएम की ईवीएम में जो है गड़बड़ी है, गलतियाँ हैं, वो सारा का सारा हम कहीं भी वोट डाल लें, चाहे हम आम आदमी पार्टी में डालें, कांग्रेस में डालें, है ना, हाथी में डालें, तो वो जाएगा सीधा बीजेपी को। ईवीएम मशीन को हटा दो, है ना, और वॉलेट पेपर से करा लो, बहन जी ना जीते प्रधानमंत्री का तो आप हमसे बोलना।
तो आपने सुना दोस्तों किस तरीके से देश का युवा जागरूक हो चुका है, बीएसपी सुप्रीमो के लिए वो क्या सोचता है और वो कितना लालायित है अपने नेता के लिए। वो चाहता है कि अब वो सपना कांशीराम जी का, मान्यवर जी का पूरा हो। उनका ये सपना कि अब इस समाज का व्यक्ति भी दिल्ली की गद्दी पर विराजमान होगा। ऐसा लग रहा है सुनकर कि युवा अब बहुत जल्द बीएसपी सुप्रीमो को प्रधानमंत्री की गद्दी पर बिठा देना चाहता है। अगर ऐसा हो तो क्या होगा, आप कल्पना करिए दोस्तों। संविधान सुरक्षित हो जाएगा, आपके हक अधिकार सुरक्षित हो जाएंगे। बहरहाल इस वीडियो में इतना ही। जो भी आपने सर्वे देखा, जो आपने लोगों की प्रतिक्रिया सुनी, उस पर आपकी क्या राय है, अपनी टिप्पणी करना मत भूलिएगा। वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।